बच्चों, आज हम मराठी सुगम भारती इयत्ता सहावी की किताब से वाईटातून चांगले इस सबक को पढ़कर समझेंगे। बच्चों, वाईटातून चांगले यानी बुरे से अच्छा। आइए बच्चों, सबक शुरू करते हैं। एका गावात दोन शेतकरी राहत होते। एक गांव में दो किसान रहते थे। बच्चों, शेतकरी यानी किसान। त्यापैकी एक भाऊराव तर दूसरे बाबाराव। उसमें से एक का नाम था भाऊराव और दूसरे का बाबाराव। भाऊराव मनमिळाऊ आणि प्रत्येकाला मदत करणारे होते। भाऊराव मिलनसार, मिलजुल कर रहने वाले और हर एक की मदद करने वाले थे। बच्चों, मनमिळाऊ यानी मिलनसार, मिलजुल कर रहना। त्याच्या उलट बाबाराव अहंकारी व भांडखोर स्वभावाचे होते। इसके उलट बाबाराव मगरूर, घमंडी और झगड़ालू मिजाज के थे। बच्चों, अहंकारी यानी मगरूर और घमंडी और भांडखोर यानी झगड़ालू। भाऊरावांना खूप मित्र होते। भाऊराव के बहुत सारे दोस्त थे। तर बाबारावांच्या वाटेला कुणी जास्त नसे। लेकिन बाबा राव का कोई दोस्त नहीं था। और बच्चों, ऐसे लोगों का दोस्त बनना भी कौन पसंद करता है, है ना? आगे देखते हैं। दुर्दैवाने त्या दोघांची शेते शेजारी होती। बदकिस्मती से दोनों के खेत भी बाजू बाजू में थे। बच्चों, दुर्दैवाने यानी बदकिस्मती से। गावातले लोक भाऊरावांना म्हणत, गांव के लोग भाऊराव से कहते थे, बाबा रे, त्या तुझ्या शेजाऱ्यापासून सावध रहा। बाबा तू तेरे पड़ोसी से होशियार रहे। तो फार दुष्ट माणूस आहे। वो बहुत बद दिमाग और खराब आदमी है। बच्चों, दुष्ट यानी बददिमाग या खराब। त्याच्याशी कुणी संबंध ठेवत नाही। उससे कोई ताल्लुक नहीं रखता है। त्याला कुणी मित्र ही नाही। उसका कोई दोस्त भी नहीं है।
त्यावर भाऊराव म्हणायचे। इस बात पर भाऊराव कहते थे, काही काळजी करू नका, फिक्र मत करो। बच्चों, काळजी यानी फिक्र करना। एक ना एक दिवस असा येईल, एक ना एक दिन ऐसा आएगा की तो दुष्ट माझा मित्र होईल, कि वो बद दिमाग मेरा दोस्त बन जाएगा। त्यांचे ते बोलणे ऐकून सारे हसत असत। उनकी यानी भाऊराव की ये बातें सुनकर सब हंसते थे। दिवसामागून दिवस निघून गेले। एक के बाद एक कई दिन गुजर गए। भाऊराव आणि बाबाराव यांची वृत्ती काही बदलली नाही। भाऊराव और बाबाराव के रवैये में कुछ फर्क नहीं आया। बच्चों, वृत्ति यानी रवैया या रुझान। एकदा भाऊरावांच्या घरी मुलीचे लग्न होते। एक दफा भाऊराव के घर उनकी लड़की की शादी थी। बच्चों, लग्न यानी शादी। सर्वांना निमंत्रणे पाठवण्यात आली। सबको दावतनामा भेजा गया। बच्चों, निमंत्रण यानी दावतनामा। तसेच बाबारावांना देखील निमंत्रण दिले गेले। बाबाराव को भी दावतनामा दिया गया। पण शेजार धर्म म्हणून त्यांनी काही मदत तर केलीच नाही आणि लग्नालाही आले नाहीत। लेकिन पड़ोसी के हुकूक के मुताबिक बाबा राव ने कोई मदद नहीं की और तो और शादी में भी नहीं आए। बच्चों, शेजार धर्म यानी पड़ोसी के हुकूक।